कब हुई थी ओफिशल अनाउंस्मेंट? क्या प्रीती मानती है इसे अपनी लाइफ का बेस्ट किफ्ट? कैसा होगा बच्चों पर एफेक्ट? क्या फिल्म होगी वूट पर रिलीज? हेलो दोस्तों आप साभी का सुवागत है बॉलिग्राइट स्टुडियोज में। दोस्तों क्या आपको पता है कि 31 जुलाइ 2021 में कियारा अडवानी ने अपना 29 बर्देस सेलिब्रेट किया था और उसे बीच फिल्म आरसे 15 के डिरेक्टर एश शंकर ने उनके बर्थडे के दिन आस गिफ्ट आरसे 15 फिल्म की पैन इडिया लेवर पर रिलीज होने की ऑफिश था शी सेड की वो ये फिल्म के लिए एक्साइटेड तो है ही साथी साथ नर्वस भी है नो डाउट उन्होंने आगे भी अचारिय स्टार के साथ काम किया हुआ है बर जैसा कि आपको पता है कि ये पैन इंडिया लेवल के फिल्म होने वाली है तो ये फिल्म है इस मूवी क की जाएगी पहले की बात करें तो ये फिल्म इसी साल 2022 में रिलीज होनी थी लेकिन कोविड की तीसरी लहर की वज़े से बाके फिल्म की तरह इस फिल्म पर भी एफेक्ट हुआ और इसे मेकर्स के द्वारा पोश्पोन कर दिया गया आर्से 15 की बात करें तो इसकी कहानी एक एक इमानदार आयसे ऑफिसर के उपर बेजड है जो कि एक करब चीफ मिनिस्टर के खिलाफ हो जाता है और एक पावरफुल नीता बन जाता है ऐसा सुनने में आया है कि फिल्म में राम चरण डबल रोल में दिखाई दे सकते हैं और उनमें से एक आयस के रूप में प्ले कर हैं इस फिल्म के शूटिंग तेलगो और तमिल में एक साथ की जा रही है और बात करें म्यूजिक की तो वो ऐसे स्थमन ने दिया है ऐसा सुनने में आया है कि इस फिल्म का बजट काफी ज्यादा होने वाला है जो की 170 करोड रुपे बताया जा रहा है है ना एक हाई लेवल बजट दोस्तों इसे के साथ मुझे यानि की आपकी होस्ट और दोस्त को दे दीजे इजाज़त और आपके इस मोवी यानि की RC15 को लेकर क्या सजेशन या फीडबाक है यह हमें जरूर बताए उमीद करते हैं कि फिल्म को देखने के लिए आप सभी बहुत एकसाइट होंग साथ ही साथ इन फाक्स के बारे में जानकर काफी हैरान भी रह जाएंगे दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें नीजे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना जहां पर हर मुवी अपडेट मिलेगी सबसे लिटेस्ट अन सबसे पास्ट और बेल आइकन को प्रस करना ना भूले